Welcome to exam tak. आज है 5 मार्च और 5 March 2021 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको करंट के साथ साथ स्टैटिक जीके मिल जाएगा। साथ में आपको मैप से समझाऊंगा, इंग्लिश की वोकैबुलरी भी मिलेगी। लास्ट में आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाएगी, सो मेक श्योर ज्वाइन जरूर से कर लेना। यहाँ पर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में इंस्टाग्राम पर 100 मिलियन फॉलोअर्स वाले पहले क्रिकेटर कौन बन चुके हैं? ये जो है पहले क्रिकेटर हैं और पहले भारतीय भी है। ये है विराट कोहली, भारतीय कप्तान जो है क्रिकेट टीम के कप्तान है विराट कोहली, और ये बन चुके हैं। अभी इनके जो है इंस्टाग्राम पर 100 मिलियन फॉलोअर्स हो चुके हैं। ये जो है पहले क्रिकेटर हैं जिनके 100 मिलियन हुए। बाकी बहुत सारे अलग अलग देशों के हैं, लेकिन उनका हमने को अपने को इंपॉर्टेंट याद नहीं रखना है, अपने को इनका नाम ही याद रखना है। इंस्टाग्राम जो है ये Facebook की ही कंपनी है कि Facebook जो है ये इसकी पेरेंट कंपनी है। Facebook ने इंस्टाग्राम को खरीद लिया था, 2010 में बना था इंस्टाग्राम, यानी कि 2010 में इंस्टाग्राम लॉन्च हुआ था। Facebook की अगर बात किया सीईओ कौन है? मार्क जकरबर्ग जो है ये है Facebook के प्रेजेंट टाइम में सीईओ। नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन की। एंड फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आप भी जो है एग्जाम तक के इंस्टाग्राम पेज को, Facebook पेज को एंड Twitter पर जो है एग्जाम तक को फॉलो जरूर से करना। आप भी जो है हमको एग्जाम तक को फॉलो नहीं कर रहे, क्यों नहीं कर रहे, सभी जगह पर फॉलो कर लीजिए। बाकी Telegram चैनल को मस्ट ज्वाइन कर लेना, वो आपके लिए ज्यादा यूजफुल रहेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में सीआरपीएफ के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया है? तो सीआरपीएफ यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स भारत का जो है सबसे बड़ा पैरा मिलिट्री फोर्सेस कह सकते हैं। 3 लाख के आसपास जो है इसमें सैनिक है और इसके जो है महानिदेशक थे एपी माहेश्वरी, ये जो है अभी सेवानिवृत्त हो चुके हैं और अभी बन चुके हैं कुलदीप सिंह, इनको जो है अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया। आईपीएस ऑफिसर है कुलदीप सिंह, इनको सीआरपीएफ के महानिदेशक के रूप में अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया। जब तक कोई जो है फुल टाइम महानिदेशक नहीं बन सकता डायरेक्टर जनरल, तब तक कुलदीप सिंह ही रहेंगे। तो आपको इंपॉर्टेंट याद रखना इनका नाम। अगर बात करें एसएस देशवाल की, तो एसएस देशवाल जो आईटीबीपी यानी कि इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस जो है इसके ये महानिदेशक है। इसके अलावा जो राकेश अस्थाना ये है बॉर्डर पुलिस यानी बीएसएफ के जो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो है इसके ये महानिदेशक है। अब सीआरपीएफ का हेडक्वार्टर की बात करें नई दिल्ली में। हेडक्वार्टर्स के बारे में मैं आपको क्या शॉर्ट ट्रिक बताऊं, सभी पैरामिलिट्री फोर्सेज जो भी है, इसके अलावा इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, और पैरामिलिट्री फोर्सेज में कौन सी आती है, सीआरपीएफ हो गया, आईटीबीपी हो गया, या फिर कोई भी सीआईएसएफ हो गया, इन सभी का हेडक्वार्टर जो आपको मिलेगा सिर्फ नई दिल्ली में। एक याद जरूर से रख लेना, असम राइफल्स, असम राइफल्स का हेडक्वार्टर कहां पर है? मेघालय की राजधानी शिलोंग में। बाकी सभी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में। इसका मोटो क्या है सीआरपीएफ का? सर्विस एंड लॉयल्टी, यानी कि ये है इसका आदर्श वाक्य, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। और 1939 में जो है सीआरपीएफ की स्थापना हुई थी। ये सभी पॉइंट जो आपको सीआरपीएफ के बारे में याद रखना है, इंपॉर्टेंट बनते हैं। एक सीआरपीएफ अंतराज के नाम से जो है ई बुक भी लॉन्च की थी अमित शाह ने, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। एंड एक बात और याद रखना, ये जो सीआरपीएफ है, सीआईएसएफ है, आईटीबीपी है, ये सब जो है ना ये रक्षा मंत्रालय के अधीन नहीं आते, ये आते हैं होम मिनिस्ट्री के अंदर। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है, ये आते हैं गृह मंत्रालय के अंदर, जबकि इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स जो है वो आते हैं रक्षा मंत्रालय के अधीन। तो ये भी काफी सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, हाल में हुरन की ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 में सबसे टॉप पर कौन है? तो अभी जो है हुरन रिपोर्ट की ओर से एक रिपोर्ट आई है, इसका दसवां संस्करण है ये। एंड अगर बात करें हुरन की तो ये जो है चाइना की है, ठीक है ना, चाइना की रिपोर्ट एजेंसी है। यहाँ पर जो है इसका हेडक्वार्टर आपको चाइना में मिलेगा। एंड इसकी जो है ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 में टॉप पर कौन है? तो ये है एलोन मस्क, टेस्ला मोटर्स के और स्पेस एक्स के मालिक। स्पेस एक्स आपको पता होगा ये जो है अमेरिका के निजी जो है अंतरिक्ष एजेंसी है। स्पेस एक्स काफी बढ़िया काम कर रहे हैं और स्पेस एक्स के साथ साथ टेस्ला जो है इसके भी ये जो है सीईओ है। तो एलोन मस्क अभी जो है ये बन चुके हैं नंबर वन। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना इस लिस्ट के अनुसार। मुकेश अंबानी जो है भारत के रिलायंस इंडस्ट्रीज के ये है आठवें नंबर पर, जेफ बेजोस जो है ये सेकंड नंबर पर है और मार्क जकरबर्ग ये रहे चौथे नंबर पर। अभी मैं आपको आगे पूरी लिस्ट बताऊंगा, ठीक है ना, तो आपको ये इंपॉर्टेंट याद रखना है स्पेस एक्स और टेस्ला दोनों के बारे में। अभी टेस्ला ने जो है भारत में कर्नाटक स्टेट में जो है अपनी फैक्ट्री स्टार्ट कर दी है ई व्हीकल्स के लिए, क्योंकि टेस्ला मोटर जो है बहुत जल्दी इंडिया में लॉन्च हो चुकी है, अभी जो उसका काम चल रहा है। ये देख सकते हैं आप लोग टॉप टेन जो है ये पूरी की पूरी लिस्ट है। यहाँ पर सबसे ऊपर है एलोन मस्क टेस्ला के एक सौ सत्तानवे बिलियन डॉलर जो है ये इनकी नेटवर्थ है, 328% की एक साल में जो है इनकी जो है वैल्यूएशन अप हुई है। सेकंड नंबर पर कौन है? जेफ बेजोस है। एंड थर्ड नंबर पर अगर बात की जाए तो थर्ड नंबर पर है बर्नार्ड एर्नोल्ट, इनकी जो है 114 बिलियन डॉलर है और ये फ्रांस के है। बाकी सभी जो है मोस्ट ऑफ जो है ये यूएसए के। वॉरेन बफेट आप लोग देख सकते हैं छठे नंबर पर है, चौथे नंबर पर है बिल गेट्स, ठीक है ना, सभी आप लोग देख सकते हैं। मुकेश अंबानी आठवें नंबर पर है रिलायंस इंडस्ट्रीज के। तो यही थी पूरी लिस्ट। नेक्स्ट है चौथा क्वेश्चन, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाल ही में इजराइल में यूएई का पहला राजदूत कौन बना? अब इजराइल में यूएई का राजदूत बना है तो हमें क्या लेना देना है, क्योंकि अभी आपको पता होगा पिछले साल डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे इजराइल और यूएई ने एक अब्राहम समझौता किया था, जिसके तहत जो है यूएई ऐसा पहला खाड़ी देश बन गया था जिसने जो है इजराइल को देश के रूप में मान्यता दे दी और उसके साथ जो ऑफिशियल रूप से जो है संबंध स्थापित कर दिए। दोनों देशों ने जो है इससे पहले कोई भी जो है राजनीतिक रूप से संबंध नहीं थे, लेकिन यूएई और इजराइल के बीच में संबंध हो चुके हैं। उसके बाद जो है अब्राहम समझौते में बहरीन वगैरह कई सारे देशों, बहरीन शामिल हुआ, एक और सूडान देश भी जो है वो भी इसमें शामिल हुआ था, लेकिन पहले नंबर पर जो है यूएई और इजराइल के साथ ये समझौता हुआ था। और उसी के तहत जो अभी यूएई का पहला राजदूत अपॉइंट हो चुका है जेरूसलम में मोहम्मद अल खाजा, इंपॉर्टेंट याद रखना। जेरूसलम जो है ये है इजराइल की राजधानी। साथ में जो है इजराइल के प्रधानमंत्री कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। और इजराइल के राष्ट्रपति कौन है? तो रूवेन रिवलिन जो है ये है इजराइल के प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति। इजराइल की संसद को क्या कहते हैं? तो नेसेट कहा जाता है इजराइल की संसद को। और इजराइल की मुद्रा क्या है? न्यू इजरायली शेकेल जो है ये है यहाँ की मुद्रा, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। बाकी यूएई के बारे में तो आपको पता ही होगा, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स 2020 में आईपीएल हुआ था और यहाँ पर एक युद्धाभ्यास वाला जो है ये क्वेश्चन कल मैंने एग्जाम में कल के वीडियो मैंने आपको बताया था, ठीक है ना। यूएई की कैपिटल क्या है तो अबू धाबी जो है ये है यूएई की कैपिटल, और यूएई की मुद्रा क्या है तो यूएई दिरहम जो है ये है यहाँ की मुद्रा। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना दोनों देशों के बारे में। अब अगर बात की जाए मैप में तो मैं आपको जो है मैप में थोड़ा सा बता देता हूँ। अगर यहाँ पर जो है ये है इंडिया, आप देख सकते हैं, एंड यहाँ पर जो है यूएई को तो कल मैंने मैप में बताया था, ये आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर है ओमान की खाड़ी और पर्शियन गल्फ के पास में, लेकिन आज मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर इजराइल के बारे में। सीधा मैं जो है यहाँ पर जूम करने वाला हूँ इजराइल के ऊपर। ये आप लोग देख सकते हैं सुएज नहर, ये जो है लाल सागर है यहाँ पर, एंड यहाँ पर जो है ये जो है लाल सागर है, और ये जो है सुएज नहर है। यहाँ पर जो है ये आप लोग देख सकते हैं अठारह सौ उनसाठ में इसका निर्माण हुआ था। ये कौन सा देश है तो ये मिस्र देश है, और मिस्र की राजधानी आप लोग देख सकते हैं काहिरा है, और मिस्र में कौन सी नदी बहती है, नील नदी भी बहती है। ये इजराइल आप लोग देख सकते हैं। जेरूसलम जो है यहाँ की राजधानी है, और फिलिस्तीन के साथ यहाँ पर चल रहा है विवाद। फिलिस्तीन जो है जस्ट इजराइल के पास में ही है, तो ये आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना। नेक्स्ट अगर बात करें पांचवें क्वेश्चन की, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही में भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल के एक्सपोर्ट के लिए जो है किस देश के साथ समझौता किया? आपको पता होगा भारत ने जो है, भारत और रशिया ने मिलकर ब्रह्मोस मिसाइल बनाई है। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, 290 किलोमीटर से ज्यादा जो है इसकी रेंज है, और डीआरडीओ ने तो इसकी रेंज को और भी अपग्रेड कर दिया था। तो ब्रह्मोस मिसाइल का भी एक्सपोर्ट करने वाला इंडिया, और उसके तहत सबसे पहले जो है ये समझौता हो चुका है फिलीपींस के साथ। इंपॉर्टेंट याद रखना, ऑप्शन यहाँ पर जो है फिलीपींस बिल्कुल सही होगा, फिलीपींस के साथ ये समझौता हुआ है, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है, जिसके तहत जो है भारत इसको जो है फिलीपींस को सप्लाई करेगा ब्रह्मोस मिसाइल। हालांकि अभी कितनी मिसाइल देगा, क्या कुछ है, वो सब अभी जो है ऑफिशियल रूप से समझौता होना बाकी है, लेकिन जो है ये जरूर हो चुका है कि फिलीपींस जो है भारत से खरीदने वाला है ब्रह्मोस मिसाइल। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। फिलीपींस की अगर बात करें राजधानी क्या है, मनीला जो है फिलीपींस की राजधानी, और मनीला में जो है एडीबी का हेडक्वार्टर है, एशियन डेवलपमेंट Bank. और एडीबी की अगर बात करें 1966 में स्थापना हुई थी। अशोक लवासा एडीबी के उपाध्यक्ष है, क्योंकि वो भारत के पहले चुनाव आयुक्त थे, वो भी आपको थोड़ा सा इसलिए इंपॉर्टेंट याद रखना। अब मैप में आपको जो है फिलीपींस कहां पर मिलेगा, फिलीपींस से संबंधित एक और बड़ा क्वेश्चन बनता है। ये अपना इंडिया है, इंडिया के जस्ट इस साइड आते हैं ना, तो पैसिफिक ओशन में आपको मिलेगा। यहां पर आप लोग देख सकते हैं लोकेशन गजब की है। यहाँ पर ये है फिलीपींस, एंड यहाँ पर मैंने जूम कर दिया है। ये जो है फिलीपींस देश है, और ये है इसकी राजधानी मनीला। मनीला जो है ये है, और ये है साउथ चाइना सी, आप लोग देख सकते हैं दक्षिण चीन सागर, जहां पर लगातार चाइना की एक्टिविटीज कुछ ना कुछ होती रहती है। फिलीपींस के पास में ही जो है विश्व का सबसे गहरा गर्त है, मैरियाना ट्रेंच कहते हैं, आपको पता ही होगा। मैरियाना ट्रेंच में पहुंचने वाली पहली महिला कौन सी बनी थी, तो अमेरिका की बनी थी कैथी सुलिवन। वो अमेरिका की थी जो मैरियाना ट्रेंच में पहुंची थी। और मैरियाना ट्रेंच जो है 11 किलोमीटर के आसपास, यानी कि 11,022 मीटर जो है इतना गहरा है समुद्र में। अगर माउंट एवरेस्ट को भी उसमें डाल दिया जाए तो भी समुद्र जो है 3 किलोमीटर और अंदर रहेगा। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। ये देख सकते हैं ब्रह्मोस, और ब्रह्मोस जो है अभी जो है Indian air force, Indian army, Indian navy सभी के साथ जो है काम करे, यानी कि सभी जगह से इसको लॉन्च कर सकता है भारत।
नेक्स्ट छठा क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाते हैं? नेशनल सिक्योरिटी डे, तो ये मनाते हैं 4 मार्च को। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है, जो भी भारत की सुरक्षा के लिए लगे हैं, सुरक्षा अधिकारी कहो चाहे जो है अलग अलग अगर बात करें अर्धसैन्य बलों के पुलिसकर्मी हो गए, एंड इसके अलावा जो रोड सेफ्टी के लिए भी ये मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है 4 मार्च को। 4 मार्च को क्यों मनाते हैं? तो क्योंकि एनएससी की स्थापना हुई थी, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की स्थापना हुई थी 1966 में, लेकिन ये पहली बार डे कब मनाया गया? तो 1972 में पहली बार मनाया गया। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। अगर बात करें एनएससी की यानी कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का, तो इसके अभी प्रेजेंट टाइम में जो है चेयरमैन कौन बने? तो इसके चेयरमैन बने एस एन सुब्रमण्यम, जो कुछ ही दिन पहले मैंने आपको बताया था Current Affairs में। एस एन सुब्रमण्यम जो है एनएससी के चेयरमैन बने। एनएससी अलग है, एनएससी यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, वो कौन है? वो है अजीत डोभाल, वो अलग है, ये अलग है, ठीक है ना। और इसकी स्थापना हुई थी 1998 में, न्यू दिल्ली में इसका भी हेडक्वार्टर्स मिलेगा आपको, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट अगर बात करें सातवें क्वेश्चन की, हाल ही में कहां पर स्वदेशी रूप से विकसित स्ट्रेफोग्राफ स्ट्रेटोग्राफ स्थापित किया है? अभी जो है ये स्पेक्ट्रोग्राफ जो है ये स्थापित किया है। यहाँ पर अगर बात किया हरिद्वार के, सॉरी उत्तराखंड के नैनीताल में जो है इसको स्थापित किया है। स्थापित किसने किया? तो Aryabhatta research institute of observational science, इसने जो है इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने इसको शामिल किया है। और इससे जो है आकाशीय गंगा हो गई या सभी जो है अंतरिक्ष की घटनाओं को देख सकते हैं इससे पहले। और ये जो है भारत में जो है अभी तक का सबसे बड़ा होगा स्पेक्ट्रोग्राफ, ये जो अभी बनाया है जो नैनीताल में शामिल होगा, ठीक है ना। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, मैं आपको बता दूं भारत टाइम्स का ये है। एंड आर्यभट्ट परीक्षण शोध विज्ञान संस्थान नैनीताल द्वारा स्वदेशी रूप से ये जो डिजाइन और विकसित किया गया है, इसको एरिस देवस्थल फेंट ऑब्जेक्ट में जो है ये इसका नाम दिया गया ADFOC, ठीक है ना। 2.5 गुना महंगा कम होगा, यानी कि जो फॉरेन से हम लोग आते थे उससे जो है ये काफी ज्यादा सस्ता है। और ये जो है नैनीताल में जो है अभी ये देश में और एशिया में सबसे बड़ा है अभी तक का, तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। विज्ञान के क्षेत्र में भारत की एक और बड़ी उपलब्धि। अगर बात की नैनीताल की, तो उत्तराखंड का हाईकोर्ट कहां पर है? सीधा क्वेश्चन बन सकता है। उत्तराखंड का हाईकोर्ट नैनीताल में है, न कि देहरादून में, न कि हरिद्वार में। हरिद्वार में कुंभ का मेला होगा, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसके अलावा उत्तराखंड में जो है जिम कार्बेट नेशनल पार्क है, 1936 में स्थापना हुई थी, भारत का पहला national park. Rajaji national park भी यहीं पर है उत्तराखंड में। राजधानी देहरादून भी है और गैरसैंण भी है, दोनों है। त्रिवेंद्र सिंह रावत सीएम है और बेबी रानी मौर्य जो है वो है उत्तराखंड की प्रेजेंट टाइम में गवर्नर। उत्तराखंड की स्थापना कब हुई थी? 2000 में, जब ये उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था। पहले ये उत्तर प्रदेश के साथ में ही था, उसके बाद ये अलग हो गया। नेक्स्ट है आठवां क्वेश्चन, हाल में युगांडा इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट 2021 में पुरुष और महिला एकल के विजेता कौन बने? तो युगांडा इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट में वरुण कपूर ने पुरुष एकल और मालविका बंछोड़ ने महिला एकल का खिताब जीत लिया। दोनों ही भारत के हैं, इसीलिए आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट याद रखना।
ए और बी जो है बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन नाम थोड़ा सा याद रखना। युगांडा की अगर बात करें, अफ्रीका में स्थित देश है, कंपाला राजधानी है, शिलिंग जो है यहाँ की है करेंसी, और यावेरी मुसेवेनी इंपॉर्टेंट याद रखना इनका नाम। ये अभी जो है राष्ट्रपति बने हैं, छह बार राष्ट्रपति बन चुके हैं यहाँ के युगांडा के, तो इसलिए आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। अब इंग्लिश की वोकेबुलरी, ये जो है वोकेबुलरी आज मैं नहीं करवा रहा हूं, आप लोग जो है पीडीएफ में देख सकते हैं, ठीक है ना। अब एक हल्के सवाल का आंसर, तो डीआरडीओ ने बनाया है सिंधु नेत्र उपग्रह, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। इसरो ने इसको लॉन्च किया है पीएसएलवी सी फिफ्टी वन के जरिए। इसमें जो है एक अमेजोनिया वन सैटेलाइट भी लॉन्च किया था, टोटल 19 लॉन्च किए थे। अब है आज का क्वेश्चन, तो इंडियन एयरफोर्स किस देश में आयोजित होने वाले एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग सिक्स में जो है इस एक्सरसाइज में भाग लेने जा रही है? इस देश का नाम कमेंट बॉक्स में लिखिए और इस एक्सरसाइज में कौन से देश हिस्सा ले सकते हैं उनका नाम भी याद है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से लिख लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।